साथियों, पिछले कुछ वर्षों में भारत ने विकास की जो गती प्राप्त की हैं, जो उपलब्दियां हासिल की हैं, वो असाधरन है, अभुद्पुर्व है. जब भारत कोविट महमारी के बीच कुछ महिनों में ही स्वदेशी वैक्सिन बना लेता है, जब भारत अपने नागरिकों को 220 करोड से ज्यादा वैक्सिन डोज मुप्त लगाने का रेकॉर्ड बनाता है, जब वैश्विक अस्थिर्था के बीच भी भारत विश्व की उभरती अर्तिववस्ता बनता है, जब भारत विश्व की बड़ी एकोनोमी से कॉंपिट करता है, तो फाइव एकोनोमी में शामिल होता है, जब भारत दुनिया का तीसरा सबसे बड़ा स्टार्ट अप एकोसिस्टिम बनता है, जब मोबाइल मैनुफेक्टिरिंग जैसे एक शेत्रों में, इलेक्ट्रोनिक मैनुफेक्टिरिंग जैसे एक शेत्रों में, मेक इन इंडिया का डंका बसता है, जब भारत अपने दम पर, टेजस फाइटर फ्लेंड, एरक्राप्ट केरियर, आइनेस विक्रांग और अरिहन्त जैसी नुकलियर सब्मरीन बनाता है तो स्वाभाविक है दुनिया और दुनिया के लोगों में कुरियोसिटी होती है कि भारत क्या कर रहा है, कैसे कर रहा है भारत का फ्यूचर क्या है, इसी तरह जब कैस्टलेश एकोनमी की बात होती है, फिंटक की चर्चा होती है तो दुनिया ये देखकर हरात में है, कि विश्व के 40% रियल टाइम डिजिटल ट्रांजिक्शन भारत में होते हैं जो स्पेस के फ्यूचर की बात होती है, तो भारत की चर्चा स्पेस टेक्नोलोजी के मोस्ट एडवांस देशों में होती है भारत एक बार में सो सो सेटलाइट लॉंच करने का रिकॉर्ड बना रहा है सौफ्वेर और डिजिटल टेक्नोलोजी के खेत्र में हमारी ताकत दुनिया देख रही है आप पैसे बहुत से लोग भी इसका बहुत बड़ा जरिया है भारत का ये बढ़ता हुआ सामर्थ भारत का ये दमखम भारत की जुड़ों से जुड़े हर व्यक्ति का सीना चौड़ा कर देता है वैश्विक मंच पर आज भारत की आवाज भारत का संदेश भारत की कही बात एक अलग ही माइने रखती है भारत की ये बढ़ती है ताकत आने वाले दिनों में और जादा बढ़ने वाली है और इसलिए भारत के प्रती जिग्यासा भारत के प्रती कुरियोशिटी भी और बढ़ेगी और इसलिए विदेश में रहने वाले भारतिय मूलके लोगों की प्रभासी भारतियों की जिम्मेदारी भी बहुत बढ़ जाती है आपके पास आज भारत के बारे में जितनी व्यापक जानकारी होगी उतना ही आप दूसरों को भारत के बढ़ते सामर्ते के बारे में बता पाएंगे और तथ्यों के अधार पर बता पाएंगे मेरा आग्रह है कि आपके पास कल्चरल और स्पिरिचल जानकारी के साथ साथ भारत की प्रगती की अपडेटेड इंफरमेशन होनी चाहिए